अगर आप फैक्ट चैनल चलाते हैं और स्टोरी टाइप का वीडियोज अपलोड करते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। गाइज, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अपने फैक्ट चैनल के लिए या स्टोरी टाइप के वीडियोस के लिए एक professional thumbnail कैसे बना सकते हैं। बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा जिससे आपको मेहनत भी कम लगेगा और कम समय में एक professional thumbnail क्रिएट कर सकते हैं। गाइज, अगर आप अपने वीडियोस के लिए एक अच्छे thumbnail बनाते हैं तो लोग उसे देखकर इंप्रेस होता है और उस पर क्लिक करता है, और जब क्लिक करेगा तो स्वाभाविक है कि आपका व्यूज बढ़ेगा और आपका वीडियोस viral होगा। तो गाइज, आइए बिना टाइम वेस्ट किए आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियोस को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी इस चैनल पर कोई वीडियोज अपलोड करूं तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले आप जिस वीडियोज का thumbnail बनाना चाहते हैं उस वीडियोज को प्ले कर लेंगे और उसमें जहां पर भी यूनिक मोमेंट हो उसको आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे। एक वीडियोज में से तीन स्क्रीनशॉट आपको कर लेना है। उसके बाद आप अपने पिक्सल लैब को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर आप कैंसिल पे क्लिक कर देंगे और इस टेक्स्ट को आप यहाँ से डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इमेज साइज पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद कस्टम पे क्लिक करके यूट्यूब thumbnail पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे ओके कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ प्लस वाली आइकॉन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फ्रॉम गैलरी पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जो स्क्रीनशॉट लिए हैं उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। तीन स्क्रीनशॉट लेना है, जिसमें से फर्स्ट वाली मैं यहाँ सिलेक्ट कर लिया हूँ। इसको आप यहाँ से अपने हिसाब से क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के बाद इस पैनल पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यह अपने आप एडजस्ट हो गया है। आप चाहे तो इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं, अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। कर लेने के बाद फिर आपको प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है। फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके दूसरा फोटोज ले लेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद इसको भी आप अपने हिसाब से क्रॉप कर लेंगे। क्रॉप करने के बाद इस पैनल पे आपको फिर सही वाली आइकॉन पे क्लिक कर देना है। इसको आप घसका के इधर इधर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर यहाँ प्लस के आइकॉन पे क्लिक कर देंगे। फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करके थर्ड फोटो ले लेंगे। तीसरा फोटोज जो मैंने क्लिक किया था, तीन स्क्रीनशॉट करना है, जिसमें से ये तीसरा फोटोज है। इसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसको कुछ इस प्रकार से सेट कर देंगे। ये लिखा हुआ दिख रहा है गाइस, इस पे आपको टैप करना है और यहाँ टेक्स्ट के आइकॉन पे क्लिक कर देंगे। इसमें आपको लिखना है कुछ ऐसा चीज जिससे लोग आकर्षित हो। क्वेश्चन टाइप पर कुछ लिखेंगे जैसे मैं अभी लिख रहा हूँ। उसके बाद आपको राइट साइड आना है। आने के बाद कलर के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कलर सेलेक्ट कर लेंगे।
सबसे पहले मैं ब्लैक वाले पे क्लिक कर देता हूँ। अगर आप इसमें दो कलर देना चाहते हैं तो यहाँ से आप कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं। जैसे मैं इसमें क्यों लिखा हुआ है उसको मैं रेड करना चाहता हूँ तो उसको इस तरह से कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं यहाँ रेड हो गया। अब लड़की लड़की लिखा हुआ है, इसको भी मैं रेड करना चाहता हूँ तो आपको सिंपली लड़की को इस तरह से सिलेक्ट कर लेना है और रेड वाली कलर पे क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं लड़की रेड हो गई है। अब फिर हम यहाँ साथ दिख रहा है गाइस, इस पे आपको रेड करना है तो यहाँ पे रेड कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ रेड हो गया, दो कलर हो गया है। अब आपको सिंपली यहाँ सही के आइकॉन पे क्लिक कर देना है और कुछ नहीं करना है। फिर थोड़ा सा राइट साइड जाएंगे, यहाँ पे आपको फॉन्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फॉन्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है, कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। फॉन्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर आपको थोड़ा सा राइट साइड जाना है और यहाँ पे बैकग्राउंड लिखा हुआ है, इस पे आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद इसको इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे कलर सिलेक्ट कर लेना है। कलर आपको व्हाइट रख लेना है। व्हाइट आप अपने हिसाब से कलर रख सकते हैं, बैकग्राउंड कलर आप जो चाहे वो रख सकते हैं। उसके बाद इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट करने के बाद इसको यहाँ सही के पैनल पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इसको पहले एडजस्ट कर लेते हैं। कुछ इस प्रकार से title लिख लेना है, जिसे देखने के बाद लोगों के मन में इस वीडियो को देखने के लिए उत्साह जगे। इतना करने के बाद आपको यहाँ थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ एरो का ऑप्शन दिख रहा है गाइज, इस पे आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा राइट साइड जाएंगे और कलर के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद फिर यहाँ पे ओके कर देंगे और इसको कुछ इस प्रकार से लगा लेना है जिससे फोकस इस पर हो, जो भी यूनिक आपको दिखे वहां पर इसको फोकस करना है। यहाँ पर एडजस्ट करने के बाद फिर आपको इसी पर टैप करना है और यहाँ पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करके इसको कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। फिर इसको कॉपी करने के बाद यहाँ पर लेंगे और कुछ इस प्रकार से अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। इसी तरह फिर आपको पेंसिल वाला आइकॉन पे क्लिक करना है और इस लेयर को भी कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद इसको भी आपको उठाकर यहाँ लाना है और कुछ इस प्रकार से एडजस्ट आपको कर लेना है। इतना करने के बाद फिर आपको यहाँ टाइपिंग के ऑप्शन पे आ जाना है और टेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ इसको यहाँ ले आना है। अगर एडिट करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके और इन सभी को यहाँ से इस तरह से लॉक कर देंगे, जिसे एडिट करते समय इधर उधर ना हो। उसके बाद टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे डबल टैप करेंगे। टैप करने के बाद आपको इसको हटा देना है और एक इमोजी ले लेंगे, अपने वीडियो से रिलेटेड एक इमोजी ले लेंगे। इमोजी लेने के बाद ओके कर देंगे और कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे और अपने कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको करना कुछ नहीं है, सिंपली यहाँ राइट साइड थोड़ा करेंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ शैडो का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको टैप करके इसको इनेबल कर देंगे। इसी तरह फिर टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एक और इमोजी ले लेंगे। इमोजी ले लेने के बाद ओके कर देंगे। एडजस्ट करने के बाद इसी तरह इसमें भी आप शैडोज दे देंगे। शैडो के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको इनेबल कर देंगे और ओके कर देंगे। और ये thumbnail बनकर तैयार हो गया है। इसको आप अपने फ़ोन गैलरी में सेव करने के लिए आपको इस आइकॉन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सेव एज इमेज पे क्लिक कर देंगे और यहाँ सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देंगे। ये thumbnail आपका गैलरी में सेव हो जाएगा।
गाइज इस तरह से अपने फैक्ट वीडियोज या स्टोरी टाइप के वीडियोज के लिए एक professional thumbnail बना सकते हैं। सो गाइज यही रहा आज का वीडियो। अगर आपको शॉर्ट वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन या कोई डाउट्स हो तो हमें comment करके पूछ सकते हैं। I hope ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें, comment करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि सभी को पता चल सके, और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियोज में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए।